गड़वा पलामू और लाते हार जीला की ताजा तरीन खबरों के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाएं जाना चाहेंगे यहां की जनता से कि कितना विकास कारियों है किया क्या नजर आ रहा है यहां को दे रहा है उस तरीका से हमारे कोई लाभ नहीं मिल रहा है नगरपालिका से अज देखे दोरा दर्वाजा वो बैटने में हमको इतना दुर्गंद आता है नाली उली महीना में भी एक मर्दब लेहा रहा है इसके चलते हैं वहां दुर्लब हो गया है मच्छड दी हो गया कभी मच्छड का दवाई वही ने छिरका जा रहा है कोई लाभ नहीं मिल रहा है लेन के पुरत् अपने आप बदल दे रहें सब म्लग कर देख कर देख एक ये थेख दूज़ जाए ये ने रहें अपने आप बदल दे रहें सब ने जाने हैं महला में बदल देख टी में उसके तिलिन है एक सालों से यह फाइप तूटा पड़ा है इसमें ना कोई देखने वाला है ना कोई बोलने वाला है चिरिप अस्वासन देते हैं कि हाँ यह हो जाएगा डते हैं और शर्भ बाएं के एक अपानी शुजरे नाली का पानी तो ञखों जाता हैं थीज़, यह गि पाह criarके शर्च बाइनेरि, Estamos हाट तो भैति भार मझो हां जिए नाली का पानी बाद नानी के पानी के पानी का पानी करता है। विकास के नाम पर तो सिर्फ लूट हुआ है, विकास के नाम पर सिर्फ लोग को सपना दिखाया गया है, विकास के नाम पर लोग अभी तक असरे में है, कहां बिकास बाबू है। यही विकास है देखिए संपुरुगा में जहां घुम घुम के देख लिजिए कहां विकास समझ में आ रहा है बस एगो कॉचल विकास केंदर का एगो बिल्डिंग बना हुआ है पर शिचन केंदर आने वाला समय में सुचारू रूप से यह चलेगा कितने लोग को काम सिखने का मौका मिलेगा कितने लोग को काम करने का आउसर मिलेगा लेकिन विकास के नाम पर, नहीं यहां का नाली पर कोई ब्योस्ता है, और नहीं यहां पर सफाई पर कोई धियान है, सफाई के लेकर किसा कि अब यहां के जो उप्राइड में अभियान चला उस अभियान के तहट हमारे नगर पंचायत में लूट के अलावा खाना पूर्ती के अलावा कहीं कुछ नहीं हुआ है कि अब अब कुरा एक अ मुझ केंदरा दे लिख लेकिन से केंदर में वहाँ पर एक झो चिए पहला आप देखें इससे मेरा बिमारी पैधा होगा की नहीं और दुसरी चीज है कि अभी तो सुने है कि हर घर में डस्ट पिन दिया जाएगा ठीक है लेकिन डस्ट पिन मिलेगा तो उसके लिए हम लोग के भी पूरे जनता को भी जागुरूप होना पड़ेगा और नगरपरसत को तो कम से कम 100% इसमें जिस हिजाब से जनता को जागुर फरतरक के घर घर जा करके लोगों को जगरूप करना होगा तबी तो यह सोट्षता अभाइन पुरा होगा और रिवाध बिकास की बाद बिकास नहीं हुआ लिकास के नाम पर श्रीफ लूठ हुआ है समसान घाट के पास लगभग दौनों सोचाले मिला कर क्या हो एक करो रुपया कि लागस ते दोनों बिल्डिंग बना हुगा है वो ब्लों काम यानि किए करो रुपया सीधा सीधी लूठ है उससे क्या फैदा होने वाला है इसे कौन जाएगा रहेगा, कौन रहेगा वहाँ, वो एक करो रुपय हमारे बीच, यही नगर हाँ, शन्पुर्वावाद नमर 14 में, फिना पुरानी बैल बजा रहेगा, एक दीप हो जाता, एक पानी का ब्योस्ता हो जाता, तो गोण महला, कुम्हार महला, नालबंग महला, चार महला, तो हम लोग बलग हो जाते हैं, इस पानी के पॉइंट से, तो हम लोग को किसी तरीका से बेटी बहु बहन को बजार की हो, यह कानी के परसने के लिए नहीं उठाना पड़ता, और हर घर में डीप बोर नहीं होता है, क्योंकि एक लाक रुपया होता है, और हर घर समभव नहीं है कि हर जगा डीप बोर अपना परसनल करा सके लिए से हम जानते हैं कि वहां पे डीप बोर का समख्या है, वहां का एक पी सीटी उतना नहीं है, कि पूरे हमारे हम बुले एक गोड महला संपुरुवा में, तुम्हार महला, नालबन महला, रोभी महला समभव समभव नहीं है कि वहीं पॉइंट से हम लोग कभी संभवने क्योंकि वहां से भी बहुत साहूं का प्वाइंट है, तो यह अलग आज से नहीं हम पिछले पांच सालों से कितने बार लिखित में भी दिये जनी तादत के भी समय में और हमारे पिंके कैसरी के समय भी वाट न परिसिमन हुआ है, इसके लिए कर आपको क्या लग रहा है? इसका हम लोग भी रोद करते हैं, महला के साथ साथ हमारी कमिटी जो इसका भी रोद करते है, इसलिए क्योंकि जो भी डोकुमेंट लोगों का बन चुका आचाए, वाधार काड़ हो, पिंकाड़ हो, जा मतलब क्वालिफिकेशन डोकिमेंट हो, उसमें सभी कोई का वाट प अब लिजी की सपोज़ डायट प्रोविजनल सेटिफिकेट में और किसी चीज में वाट नमबर 16 चुदा दिया हुआ है, तो वो कैसे चेंज होगा, सबसे बड़ी समस्या, जो वाट हम लोगों का मतलब अधर काड़ में हो तो चेंज हो जागा, लेकिन हर पांच साल के बा का चीज ही हम लोग के पास आता है, तो लोग जान रहें कि ये 16 वाट है, ये 14 वाट है, उन लोग को भी दिकत होगा, हम लोगों का जो भी पार्सल डोकुमेंट आता है, उसमें भी दिकत होगी, क्योंकि उन लोग को भी पाचानने में करने में दिकत होगा, कि वाट पाच क हस्ताचारे भियान के बाद जो है हम लोग इस ग्यापन को बिसी मोहदे के पस्टोपेंगे यह जो हम्भूगो का वाड है इसमें जो है जिस तरीका से पहले था उसी तरीका को वाड को छोड़ा गया जो जो बिपास का कर रहे है वो बुसा कर रहे है क्या नाम हो आपका मेरा महाम हुआ महमद राशित कांद को वाड में हो इसको मैंने मीडिया के सामने उज्यागर की जो बिपास के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को दबाए झाल